नमस्कार आप सभी को, स्वागत है हमारे चैनल jit ki pathshala पर। आज हम डिस्कस करेंगे partition of Bengal and Swadeshi movement से जितने भी प्रोबेबल क्वेश्चन हो सकते हैं जो कि half-yearly as well as 2023 में होने वाले seba HSLC final में आ सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप याद रखिएगा कि वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन के टाइम में बंगाल क्या हुआ, पार्टीशन हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप याद रखिएगा कि सेवन फरवरी 1874 को state of Assam was created. ठीक है, तो सेवन फरवरी 1874 को आसाम का क्रिएशन हुआ। इसमें सिक्स डिस्ट्रिक्ट ब्रह्मपुत्र वैली के, जिसमें ग्वालपाड़ा, कामरूप, नौगांव, दरंग, लखीमपुर और शिवसागर शामिल थे। साथ ही खासिया जयंतिया हिल्स, नागा पहाड़, गारू पहाड़, काछार एंड श्रीहट्टा, कुल मिलाकर 54,100 स्क्वायर माइल आसाम का एरिया था। अगला क्वेश्चन याद रखने वाला है इस चैप्टर से कि जब आसाम स्टेट जो था वो क्रिएट हुआ, तब आसाम का जो हेड थे उसको चीफ कमिश्नर कहते थे और कॉलोनल आर एच केटिंग्स आसाम के पहले चीफ कमिश्नर थे। तो इस येलो बॉक्स से आपको वन मार्क मिल सकती है। यहाँ पे ट्रीटी ऑफ यांडाबो जो था वो कब साइन किया गया, ट्वेंटी फोर्थ फरवरी 1826, इसको याद रखिएगा। इसी तरह से अलग-अलग राज्य प्रोविंस जो था वो कब ब्रिटिश के अंडर में चला गया और यहाँ पे लिखा है, जैसे कि काछार 1832, खासी हिल्स 1833, जयंती हिल्स 1835, इसी तरह से बहुत सारे यहाँ पे लिखे गए। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो है आपका ट्रीटी ऑफ यांडाबो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी 1826। चलिए बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। तो Partition of Bengal से सबसे पहले क्वेश्चन आ सकती है कि what do you mean by Risley papers. तो रिस्ले पेपर्स क्या है उसको समझने के लिए यहाँ से देखना पड़ेगा कि जब एंड्रू फ्रेजर लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में अपॉइंट हुए तब वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन ने एंड्रू फ्रेजर को कहा कि बंगाल का जो नक्शा है उसमें कुछ परिवर्तन करने का ज़रूरत है, तो आप उसका एक मॉडल बनाइएगा। तो एंड्रू फ्रेजर ने क्या किया, एक प्रपोजल बनाया और 28 मार्च 1903 को लॉर्ड कर्जन को सबमिट कर दिया, जिसमें लिखा गया था कि ढाका, चट्टग्राम और राजशाही को आसाम में इंक्लूड करना था। फर्स्ट जून 1903 में वाइसरॉय लॉर्ड कर्जन ने हैबर्ट रिस्ले, जो कि उस समय secretary of state government of India थे, उनके साथ मिलके ये जो प्लान था जो कि एंड्रू फ्रेजर ने लॉर्ड कर्जन को सबमिट किया था उसको प्रिपेयर्ड किया, उसको डिस्कस किया और ब्रिटिश गवर्नमेंट को सौंप दिया। और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उसको स्वीकार कर लिया कि ठीक है, लॉर्ड कर्जन ने जो रिपोर्ट सबमिट किया है वो ठीक है और उसी के हिसाब से आगे बढ़ सकते हैं, ऐसा परमिशन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने दिया। तो वही चीज़ 6 दिसंबर 1903 को हैबर्ट रिस्ले ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया कि बहुत जल्द बंगाल क्या होने जा रहा है, पार्टीशन होने जा रहा है, यानी कि बंगाल का विभाजन होने जा रहा है। तो इसी अनाउंसमेंट को जो कि हैबर्ट रिस्ले ने ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया regarding the partition of Bengal, तो उसी को हम लोग रिस्ले पेपर्स कहते हैं। तो ये दो मार्क का क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा what do you mean by Risley papers, ठीक है। और बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट करके पूछा था कि sir what is partition of Bengal, तो यहाँ पे लिखा गया है the process of bifurcation of Bengal and to annex one part of it into Assam is historically known as the historical partition of Bengal. आखिर Partition of Bengal था क्या? Partition of Bengal था कि बंगाल को डिवाइड करके उसका एक हिस्सा आसाम में शामिल करना था, उसी को ही हम लोग Partition of Bengal कहते हैं। तो जब पार्टीशन ऑलमोस्ट फिक्स्ड हो चुका था और डेट भी घोषित हो चुका था कि 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, तो Partition of Bengal के कुछ प्रोग्राम्स बनाए गए कि किस तरह से पार्टीशन होगा और पार्टीशन के बाद क्या-क्या चेंजेस होंगे, उसको कुल चार फेजेस में भाग किया गया। और सितंबर 1 1905 को ऑफिशियली सबके सामने लॉर्ड कर्जन ने अनाउंस कर दिया कि अक्टूबर 16 के बाद क्या-क्या चेंजेस आने वाले हैं बंगाल में, उसको ऑफिशियली अनाउंस कर दिया। तो चलिए देखते हैं कि फर्स्ट फेज में क्या लिखा गया था। फर्स्ट फेज में था the name of the new province will be Eastern Bengal and Assam by annexation of Rajshahi, Dhaka and Chattogram to Assam. तो 16 अक्टूबर 1905 के बाद आसाम का जो नाम था वो चेंज हो गया ईस्टर्न बंगाल एंड आसाम होने वाला था और आसाम में आने वाले थे राजशाही, ढाका और चट्टग्राम। बी नंबर में कहा गया है कि the capital of new province will be Dhaka, यानी कि 16 अक्टूबर 1905 के बाद आसाम का जो कैपिटल शिलोंग में था वो चेंज होके पहुंच जाएगा ढाका। तीसरा था the administration of Eastern Bengal and Assam will be handed over to a lieutenant governor. Eastern Bengal and Assam जो कि चीफ कमिश्नर के अंडर में हुआ करता था, 16 अक्टूबर 1905 से लेफ्टिनेंट गवर्नर के अंडर में चला जाएगा, जो कि पहले किसके अंडर में था, चीफ कमिश्नर के अंडर में था। डी नंबर में the capital of Assam will be transferred from Shillong to Dhaka. जैसे कि पॉइंट नंबर बी में हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि 16 अक्टूबर 1905 के पहले आसाम का जो कैपिटल था वो शिलोंग में था, लेकिन जब पार्टीशन होगा, क्योंकि राजशाही, ढाका, चट्टग्राम भी इंक्लूड हो रहे हैं, तो शिलोंग से कैपिटल शिफ्ट होके ढाका ले जाया जाएगा। ठीक है, चलिए अगला पार्ट देखते हैं। सेकेंड फेज में था there will be separate high court in Dhaka for Eastern Bengal and Assam. सबसे पहले कहा गया कि ईस्टर्न बंगाल एंड आसाम के लिए अपना ही एक हाई कोर्ट बनाया जाएगा ढाका में। और बी नंबर में कहा गया कि until a separate high court is established the new province will be under the jurisdiction of Calcutta high court. और जब तक नया हाई कोर्ट बन के तैयार नहीं होगा ढाका में, तब तक ईस्टर्न बंगाल एंड आसाम भी कलकत्ता हाई कोर्ट के अधीन में, यानी कि कलकत्ता हाई कोर्ट के अंडर पे ही रहेगा।
Third phase, Calcutta will be the capital of New Bengal province which includes West Bengal, Bihar, Orissa and Chota Nagpur. और जिस तरह से ईस्टर्न बंगाल एंड आसाम का कैपिटल बना आपका ढाका, उसी तरह से जो बंगाल था जिसमें वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा और छोटा नागपुर मिलके जो बंगाल बना था उसका कैपिटल होगा कलकत्ता। फोर्थ फेज में था the partition of Bengal will be implemented on sixteen October 1905। और जो बंगाल पार्टीशन था, जो कि बंगाल विभाजन था, वो होने वाला था सिक्सटीन अक्टूबर 1905। ये जो आपने चार फेज देखा, ये अनाउंस किया था लॉर्ड कार्जन ने सितंबर महीना में ही कि अक्टूबर सिक्सटीन के बाद ये कुछ चेंजेस बंगाल में होने जा रहे हैं। तो ये जो चार फेज है इनमें से दो पॉइंट, फर्स्ट और सेकंड फेज जो है उसका एटलीस्ट आप दो प्रोग्राम्स याद रखिएगा। Swadeshi Movement जो कि 1905 में स्टार्ट हुआ और 1911 तक चला। तो इस मूवमेंट के दौरान भारतीय लोगों ने डिसीजन लिया कि वे लोग कोई भी फॉरेन मेड गुड्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे, जितना हो सके इंडियन मेड गुड्स का ही इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे लिखा गया कि जब पार्टीशन होगा ऐसा डिसीजन लिया गया, डिक्लेरेशन भी कर दिया गया सितंबर महीना में, तो भारत के लोग बहुत ही नाखुश थे। तो बंगाल में ऐसे भी लोग थे कि जो कि Partition of Bengal के फेवर में थे और बहुत सारे ऐसे भी लोग थे जो कि उस डिसीजन से खुश नहीं थे। तो जो लोग उस डिसीजन से खुश नहीं थे उन लोगों ने एक एप्लीकेशन लिखा उस Partition of Bengal का प्रोटेस्ट करते हुए, और उस एप्लीकेशन में ऐसा कहा जाता है कि सत्तर हज़ार लोगों ने सिग्नेचर किया और उसके बाद उन लोगों ने ब्रिटिश गवर्नमेंट को सबमिट कर दिया, लेकिन उस एप्लीकेशन का कोई भी पॉजिटिव इफेक्ट देखने को नहीं मिला। तो Swadeshi Movement में बहुत सारे लोगों में पैट्रियोटिक फीलिंग जो था, देशभक्ति का जुनून जो था, वो देखने को मिला। और यहाँ पे एक पॉइंट जानना जरूरी है कि ट्वेंटी जुलाई 1905 को दिनाजपुर में एक मीटिंग हुआ और उसी मीटिंग में निर्णय लिया गया कि अब इंडिया के लोग जो कि Partition of Bengal के खिलाफ थे वे लोग क्या करेंगे, ब्रिटिश गुड्स को बॉयकॉट करेंगे। तो एक्सरसाइज में आपको एक क्वेश्चन मिलेगा जिसमें मेंशन किया गया है कि कौन सा मीटिंग में डिसीजन लिया कि अब हमें फॉरेन मेड्स गुड्स का बॉयकॉट करना जरूरी है। तो आंसर होगा दिनाजपुर। तो यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन मिल सकता है कि what is federal hall. So answer will be federal hall is a symbol of unity and heritage. ठीक है, ये symbol of unity and heritage है। तो एक मार्क का क्वेश्चन ये रहा। तो अगला इंपॉर्टेंट पार्ट है कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ Swadeshi Movement. तो अगला पार्ट है 1.04 कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ Swadeshi Movement। और जैसे कि आप जानते हैं कि Swadeshi Movement का मतलब होता है एक ऐसा आंदोलन जिसमें ये निर्णय लिया गया कि भारत के लोग अब से ब्रिटिश मेड्स गुड्स या फिर कोई भी फॉरेन मेड्स गुड्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो पहला इसका जो रिजल्ट था, पॉजिटिव रिजल्ट जो था, नेशनल लिटरेचर हुआ, क्योंकि सभी भारत के लोगों ने निर्णय लिया कि अब से हम लोग कोई भी गुड्स ब्रिटिश मेड्स या फिर फॉरेन मेड्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो इसके चलते क्या हुआ, तो इंडिया के लोग ने खुद ही मैगजीन लिखना, न्यूज़पेपर, बुक्स, ड्रामा, सॉन्ग्स वगैरह लिखना स्टार्ट कर दिया। और स्पेशली ये सारे जो बुक्स, मैगजीन्स वगैरह थे वो देशभक्ति से जुड़े हुए थे। इसके चलते बहुत सारे लोगों में जो देशभक्ति का प्रेम था वो देखने को मिला। और उस समय कुछ मैगजीन्स वगैरह जो पब्लिश हुए उनमें से मैं यहाँ पे इम्पोर्टेंट कुछ आपको बताने जा रहा हूँ, जैसे कि संजीवनी याद रखिएगा जो कि कृष्णा कुमार मित्र जी का था। उसके बाद युगांतर जो कि भूपेंद्र नाथ दत्ता का था, द डॉन जो कि सतीश चंद्रा मुखर्जी का, और वंदे मातरम अरविंद घोष का। अगला देखते हैं। और उसी समय जो पॉपुलर गाना जदि तोर डाक शुने केउ ना आसे तबे एकला चलो रे बहुत पॉपुलर हुआ। और भाई भाई एक ठाई नाम का जो आर्टिकल था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने उसी Swadeshi Movement के टाइम में ही लिखा। इंडिया का जो लिटरेचर था वो बहुत ग्रोथ हुआ, क्योंकि उससे पहले हम लोग इंडिया के लिटरेचर के ऊपर इतना फोकस नहीं कर रहे थे, लेकिन Swadeshi Movement में जब हम लोग ने निर्णय लिया कि हम लोग ब्रिटिश मेड गुड्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तब खुद ब खुद क्या होने लगा, लिटरेचर जो इंडिया का था वो ग्रो कर गया। दूसरा कॉन्सिक्वेंसेस था नेशनल Education, क्योंकि इसी Swadeshi Movement के दौरान भारत के लोगों ने स्कूल कॉलेजेस जो कि ब्रिटिश ने बनाए थे वो सारा छोड़ दिया और उन लोगों का Education कंटिन्यू करने के लिए अब तब बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो कि स्कूल जा रहे थे, कॉलेज जा रहे थे। और जब Swadeshi Movement स्टार्ट हुआ तो बहुत सारे इंडियन लोग जो कि पढ़ाई कर रहे थे उन लोगों ने क्या कर दिया, स्कूल कॉलेज जाना छोड़ दिया। तो उन लोगों का पढ़ाई नुकसान हो रहा था, तो, तो उन लोगों को नुकसान ना हो उसके चलते क्या हो, इंडिया में बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस का एस्टेब्लिशमेंट हुआ। तो हम लोग कह सकते हैं कि Swadeshi Movement के चलते बहुत सारे नेशनल Education सेंटर्स वगैरह डेवलप हुए। तो ऐसा कहा गया है कि Swadeshi Movement के टाइम में 62 सेकेंडरी स्कूल्स और 3000 नेशनल प्राइमरी स्कूल्स एस्टैब्लिश किए गए। तो ये बहुत एक बड़ा अचीवमेंट था। और तीसरा, the contribution of women in Swadeshi Movement. Swadeshi Movement के टाइम में भारत के महिलाओं ने भी बहुत योगदान दिया, तो ये भी एक इम्पोर्टेंट कॉन्सिक्वेंसेस है, इसको भी आप लोग देखिएगा। उसके बाद आया the rise of national industry. जी हाँ, जब Swadeshi Movement हुआ तो उसी दौरान भारत में बहुत सारे इंडस्ट्रीज सेटअप किए गए। और पे लिखा गया एस्टेब्लिशमेंट ऑफ मुस्लिम लीग। जी हाँ, क्योंकि 1905 तक हिंदू मुस्लिम यूनिटी था, लेकिन जब ब्रिटिश ने डिवीज़न किया तब बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कि ब्रिटिश के फेवर में थे और बहुत सारे ऐसे थे कि जो ब्रिटिश का डिसीजन के अगेंस्ट में थे। तब वो यूनिटी जो था वो थोड़ा कम हुआ और इसके चलते क्या हुआ, मुस्लिम लीग जो था 1906 में फॉर्म हुआ। तो यहाँ पे तीन जो दिया गया है ये है आपका मुस्लिम लीग का एम्स एंड ऑब्जेक्टिव कोई भी दो पॉइंट पढ़िएगा। तो आपको याद रखना जरूरी है कि कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ Swadeshi Movement से आपको कम से कम भी दो से लेके तीन पॉइंट तो आपको याद रखना ही होगा, क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हो सके तो उसे ज़्यादा चार याद रखिए, नहीं तो मिनिमम भी थ्री अगर आप याद रखेंगे तो आपके लिए कुछ मार्क दे सकती है। अगला पार्ट है 1.06 anti movement action of the government. तो इस पार्ट में बताया गया है कि जब ब्रिटिश ने पार्टीशन का निर्णय लिया और डिक्लेयर कर दिया तो ब्रिटिश को उम्मीद था कि कांग्रेस के लोग इसको सपोर्ट करेंगे। कांग्रेस का तो दो भाग था, एक का मॉडरेट और दूसरा को एक्सट्रीमिस्ट कहा जाता था। और ब्रिटिश को ऐसा लगता था कि Partition of Bengal के फेवर में रहेंगे मॉडरेट ग्रुप, लेकिन वे लोग ब्रिटिश के खिलाफ रहे। इसलिए जो लोग ब्रिटिश के खिलाफ थे उनको अपने ओर लाने के लिए, अपने ओर खींचने के लिए, लॉयल बनाने के लिए ब्रिटिश ने क्या कर दिया, एक पॉलिसी अपनाया। तो पॉलिसी क्या था, offering various titles, post, medals etcetera. तो ब्रिटिश ने क्या सोचा, हमारे ओर लाने के लिए इंडियन लोगों को हम लोग क्या कर देंगे, कुछ टाइटल्स दे देंगे, किसी को पोस्ट दे देंगे, किसी को मेडल्स पहना देंगे। तो उन लोगों ने सोचा कि ऐसा करने से क्या होगा, भारत के लोग स्पेशली हमारी ओर चले आएंगे। लेकिन इतना करने के बाद भी मॉडरेट कांग्रेस ने ब्रिटिश का पक्ष नहीं दिया। Moderate groups were against the decision taken by the British. और ये जो ट्रायो थे लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक एंड बिपिन चंद्र पॉल, जिसको लाल बाल पॉल भी कहते हैं, और इन्होंने और इन लोगों ने जितने भी भारत के लोगों को पोस्ट, टाइटल्स वगैरह ब्रिटिश की तरफ से मिले थे, उन लोगों को रिक्वेस्ट किया कि आप लोग उसको लौटा दीजिए। और इस लौटाने का क्रम में सबसे पहले गोपाल कृष्णा गोखले ने रिटर्न कर दिया जो टाइटल उन्हें नाइटहुड का मिला था। तो अब आया कंट्रीब्यूशन ऑफ Swadeshi Movement. तो पहला है the Swadeshi Movement was able to give the Indians a political knowledge regarding mass movement. Swadeshi Movement से ही भारत के लोगों को पता चला कि अगर हम लोग यूनाइट होके आंदोलन करेंगे तो हम लोग सक्सेस हो सकते हैं। नंबर टू में the Indian National Congress from its inception believed in peaceful demand to the British government for the development of India. 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का जन्म हुआ और तब से ही कांग्रेस हमेशा शांतिपूर्वक अपना जो डिमांड है वो फुलफिल कराने के लिए ब्रिटिश के साथ टॉक करती थी। The Partition of Bengal brought a change in the outlook of the Congress. लेकिन Partition of Bengal के दौरान कांग्रेस का जो देखने का नज़रिया या फिर कांग्रेस का जो सोचने का नज़रिया, जो कि हमेशा ऐसा लगता था कांग्रेस को कि कोई भी काम शांतिपूर्वक किया जा सकता है, लेकिन Partition of Bengal के बाद उन्हें पता चला कि हर काम शांतिपूर्वक बात करके नहीं हो सकता है। The Swadeshi Movement made them realize that the progress of India is possible only through mass struggle. और Swadeshi Movement के दौरान ही कांग्रेस को पता चला कि अगर भारत को डेवलप करना है तो हमें क्या करना होगा, मास स्ट्रगल, यानी कि सभी लोग यूनाइट होके ब्रिटिश का विरोध करना होगा। तो इसी तरह से कुल छः पॉइंट दिए गए हैं।
आप कोई भी चार पॉइंट याद रखिए तो आपके लिए बेनिफिट रहेगा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए यहाँ पे, Bengal was reunited on twelfth December 1911, यानी कि बंगाल फिर से ट्वेल्थ दिसंबर 1911 को रीयूनाइटेड हुआ और जिसके चलते क्या क्या चेंजेस हुआ फिर से देखिए। नंबर वन में the capital of India shifted from Calcutta to Delhi, Calcutta से इंडिया का जो कैपिटल था वो शिफ्ट होकर दिल्ली बनाया गया। दूसरा है the administration of Assam came under the chief commissioner. आपको याद होगा कि सिक्सटीन अक्टूबर 1905 के पहले आसाम चीफ कमिश्नर के अंडर में ही था, लेकिन जब पार्टीशन हुआ तब चीफ कमिश्नर को हटा के लेफ्टिनेंट गवर्नर को ईस्टर्न बंगाल एंड आसाम सौंप दिया गया। लेकिन जब ट्वेल्थ दिसंबर 1911 में रीयूनाइटेड हुआ बंगाल, उसके बाद फिर आसाम क्या हुआ, चीफ कमिश्नर के अंडर में ही चला गया। और तीसरा था the capital of Assam again shifted to Shillong. और ईस्टर्न बंगाल एंड आसाम होने से पहले आसाम का कैपिटल शिलोंग में था, लेकिन सिक्सटीन अक्टूबर 1905 में जब आसाम चेंज हो गया ईस्टर्न बंगाल एंड आसाम हुआ, तब कैपिटल शिलोंग से शिफ्ट करके ढाका ले जाया गया। लेकिन ट्वेल्थ दिसंबर 1911 के बाद फिर से आसाम का कैपिटल ढाका से शिलोंग शिफ्ट कर दिया गया। तो आपको याद रखने वाली बात क्या है कि Partition of Bengal कब हुआ, सिक्सटीन अक्टूबर 1905 को, और रीयूनिफिकेशन ऑफ बंगाल कब हुआ, ट्वेल्थ दिसंबर 1911 को। तो चलिए अब कुछ एक्सरसाइज से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। वो question number one, question number two, question number three, question number four, after that question number eight. Very short answer type question से इन क्वेश्चन को आप पढ़िएगा। Short long answer type question में से आप पढ़िएगा one, mention three main geographical regions of Bengal which were annexed to the province West Bengal and Assam created after the partition of Bengal, यानी कि Partition of Bengal से कौन कौन से हिस्से आसाम में आए और कौन कौन से बंगाल में रहे। ये जो फेज वाला पार्ट है वहाँ से आप देखिएगा। नंबर टू से write briefly about what are the intention of the partition of Bengal. Exam में इसको अलग तरीका से भी पूछा जाएगा, जैसे कि what were the hidden agendas of the partition of Bengal, यानी कि ब्रिटिश ने बंगाल विभाजन क्यों किया, ऐसा क्या कारण थे जिसके चलते Partition of Bengal करना पड़ा। दिखाने के लिए कुछ और थे लेकिन उसके पीछे ब्रिटिश का कुछ और ही मकसद था। तो हिडन एजेंडा अगर पूछा जाएगा तो मकसद को लिखना है, या फिर इंटेंशन लिखने से भी वही मकसद को ही लिखना है। एटलीस्ट तीन पॉइंट आप इसको लिखिएगा। Why was the anti partition of Bengal movement named as Swadeshi movement. Anti partition movement जो था उसको Swadeshi Movement क्यों कहा गया? क्योंकि भारत के लोगों ने डिसीजन लिया, भारत के लोगों ने तब निर्णय लिया कि अब से हम लोग ब्रिटिश मेड गुड्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे या फिर कोई भी फॉरेन मेड गुड का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो इसलिए उसको Swadeshi Movement कहा जाता है। तो कंट्रीब्यूशन आप दो पढ़िएगा, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद नंबर सिक्स ज़रूरी है कि ब्रिटिश ने जो ब्रिटिश के खिलाफ लोग थे उनको दबाने के लिए क्या क्या काम किए, जैसे कि उन लोगों ने ऑफर दिए, टाइटल्स, मेडल्स वगैरह, किसी किसी को बड़ा पोस्ट दिया, वो सारा आपको यहाँ पे लिखना होगा। रिजल्ट ऑफ Swadeshi Movement आप एटलीस्ट चार याद रखिएगा कि Swadeshi Movement के चलते क्या क्या चेंजेस इंडिया में, जैसे कि स्कूल वगैरह बने, इंडस्ट्रीज बने, उसके बाद लिटरेचर बढ़ा, मुस्लिम लीग फॉर्मेशन हुआ, या फिर वुमेन लोगों ने इसमें पार्टिसिपेशन किया, और कंट्रीब्यूशन तो मैंने पहले बोला आप दो पढ़ने से हो जाएगा। और शॉर्ट नोट इतना इम्पोर्टेंट नहीं है तो इसमें ज़्यादा फोकस मत कीजिएगा। तो इसी के साथ आज का ये पार्ट यहीं पे ख़त्म होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से बहुत कुछ हेल्प मिला होगा। तो thank you very much for watching our video.